Hello friends, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं रिव्यू करने वाला हूं जापानीज फिल्म जो कि netflix पर ऑलमोस्ट डेढ़ घंटे की हाँ हाँ रन टाइम के साथ रिलीज की गई है, जिसका नाम zom 100 bucket list of the 100 है, ऐसा ही कुछ नाम है, जो कि यहाँ क्लियरली मांगा की अडेप्टेशन है, जिस पर एक एनिमे शो भी चल रहा है। बट उन सबसे मेरा कोई भी लेना देना नहीं है, क्योंकि मैंने ना तो वो मांगा पढ़ी है और ना ही इसकी एनिमे सीरीज देखी है। It means कि मैं इस यूनिवर्स के साथ बिल्कुल ही फ्रेश टेक के साथ कनेक्ट होने चला गया, जो कि अनफॉर्चुनेट फिलहाल तो netflix पर हिंदी में रिलीज नहीं की गई, लेकिन इंग्लिश वर्जन है। बट मैं आपको प्रीफर करूंगा कि जापानीज लैंग्वेज में सबटाइटल लगा लेना, फिल्म उससे ज्यादा देखने लायक बन जाती है, क्योंकि इंग्लिश डब के साथ फिल्में मुझे पर्सनली नहीं पसंद, आपका मुझे पता नहीं, बट उसमें फिर भी थोड़ी बहुत जो सजेशन मैंने आपको दी है उसे ध्यान में रखना। लेकिन अब इससे हटकर फिल्म की कहानी की बात की जाए तो कहानी वही जो हमें ट्रेलर में बताई गई थी कि अकीरा का कैरेक्टर अपनी लाइफ से पूरी तरीके से पक और थक गया है, जिसे लेकर वो अपनी लाइफ में कुछ बदलाव चाहता है। और फिर क्या, अगेन कहूंगा ट्रेलर और इसके पोस्टर के अकॉर्डिंग ज़ॉम्बी वाले इवेंट शुरू हो जाते हैं, जिस इवेंट में अकीरा अपनी पूरी लाइफ और खुद को डिस्कवर करते हुए, वो कहते हैं ना लड़कों वाली चीज करता है, यानी मजाक मस्ती, जिसके बाद उसके कैरेक्टर में थोड़ी बहुत जो मस्ती और जितनी भी छोटी मोटी सी डेवलपमेंट है उन सभी को देखने के लिए मैं तो कहूंगा आप इस फिल्म को एक मौका तो दे ही सकते हो, क्योंकि इन सब मामलों में ये फिल्म मुझे तो इम्प्रेस करने में कामयाब हुई है। बाकी मुझे उन मांगा रीडर से लेकर एनिमे फैंस का नहीं पता जो लोग काफी हार्श जज करते हुए उन कंटेंट तक को सपोर्ट नहीं करते जिसे असल मायने में उन्हें करना चाहिए। लेकिन देखा जाए तो ये फिल्म हाँ हो सकता है कि मांगा और एनिमे के मुकाबले में बहुत ही ज्यादा बुरी हो, लेकिन फिर भी कहूंगा वन टाइम वॉच के हिसाब से कंटेंट अच्छा है, खास करके आप मांगा और एनिमे नहीं देख रहे तो, क्योंकि आज अगर उसकी मेजोरिटी और सपोर्ट काफी ज्यादा होता तो netflix इंडिया वाले इसे हिंदी में डब करते। लेकिन जैसे कि मैंने कहा सपोर्ट और क्रिटिसिज्म बहुत ही ज्यादा मिलता है, इसलिए जिस किसी लोगों से भी मैंने थोड़ी बहुत बात की उनका कहना तो यही है कि इसके हैवी क्रिटिसिज्म के चलते उन लोगों ने इस फिल्म को हिंदी में डब नहीं किया। पता नहीं एग्जैक्ट रीजन क्या है, लेकिन बताया तो यही गया है मुझे। लेकिन उससे हटकर जैसे कि मैंने कहा ये कहानी कुछ भी नया ना प्रेजेंट करते हुए फिर भी एक टाइम पास सी फिल्म देने में कामयाब होती है, जिसके बारे में मुझे लगता है अब आप और जितना ज्यादा कम जानो उतना ही अच्छा है, क्योंकि फिल्म फन टू वॉच के हिसाब से अपने सारे ही एलिमेंट को लेकर चलती है। और सिर्फ ऐसा नहीं कि इस फिल्म में आपको एक ही कैरेक्टर देखने के लिए मिलेगा ज़ॉम्बीज के अलावा, फिल्म देख लेना समझ जाओगे क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। जिनसे हटकर पेरेंटल गाइडलाइन की बात की जाए तो अनफॉर्चुनेट आप इस फिल्म को फैमिली के साथ नहीं देख सकते, कुछ न्यूडिटी और गौर की वजह से। जिस फिल्म के बाकी और दूसरे डिपार्टमेंट की बात की जाए तो कुछ खास बोलने जैसा नहीं है, लेकिन फिर भी netflix के प्रोडक्शन के हिसाब से ट्रेलर जितना ज्यादा इसका मुझे पर्सनली बेकार लग रहा था, फिल्म उस मुकाबले में तो काफी ज्यादा अच्छी है। यानी ये एक सरप्राइज पैकेज है netflix वालों की तरफ से, जिसे मैं तो रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप अपने खाली समय में बैठ करके देख सकते हो। बाकी देखना ना देखना आप पर डिपेंड करता है। जिन सभी से हटकर अगर इस फिल्म की अब रेटिंग्स को सेट कर दिया जाए तो मास ऑडियंस नो डाउट इस फिल्म को बी प्लस की कैटेगरी में रखेंगे। तो वहीं बात की जाए क्रिटिक्स की, तो क्रिटिक्स का प्यार इस फिल्म पर उतना भी निछावर नहीं है, यानी उनकी रेटिंग इस फिल्म को लेकर के कहीं ना कहीं सी की है, जिनसे हाँ बिल्कुल भी ना एग्री करते हुए मैं तो इस फिल्म को बी की कैटेगरी में रखूंगा। यानी एक हल्की फुल्की सी टाइम पास सी फिल्म, जो बात मैं आपको बार बार बता चुका हूँ, लेकिन अब इस छोटे से बिल्कुल भी डिटेल ना वाले रिव्यू में और क्या ही क्या जाए। इसलिए मुझे लगता है वीडियो को यहीं पर रोकते हुए जो बात मुझे आपको बतानी थी इस फिल्म से रिलेटेड वो मैंने आपको बता दी है।
उसके बाद फिर क्या वक्त बनता है इस वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में, टिल then bye.
You're still here. It's over. Go home.